हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel technical with sas में। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि आपका एग्ज़ाम कल है और I hope आप लोग बेहतरीन ढंग से अपनी तैयारी को कर चुके होंगे। तो दोस्तों मैं जाते जाते आज की जो है लास्ट क्लास हम आप लोग को देने जा रहे हैं जो आपके cosmetology ट्रेड से है। तो हमने सोचा कि आप लोग को क्यों ना कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चन की जो निमी के पैटर्न पर आधारित हैं, जो आपके पिछले क्लासेस में बहुत बार पूछे गए हैं, तो उन क्वेश्चन की एक पीडीएफ बनाकर आपको फिर से हम करा दें। तो आप लोग दोस्तों ये क्वेश्चन की क्लास ज़रूर करिए। इससे पहले भी हमने बहुत सारे क्वेश्चन कराए हैं दोस्तों, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि मैं क्वेश्चन आपके जो है निमी के आधार पर करा रहा हूँ, क्योंकि आपके एंट्रेंस एग्जाम में निमी से आपके 30 से 40 क्वेश्चन फंस जाते हैं। लेकिन दोस्तों <clears throat> उन क्वेश्चन को भी आप अच्छे तरीके से कर पाएँ, इसलिए हम आपको प्रैक्टिस के लिए ले आए हैं। तो दोस्तों चलिए इस क्लास को शुरू करते हैं। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों, क्योंकि इस चैनल के द्वारा आपको cits 2023 की कंप्लीट प्रिपरेशन कराई ही जा रही है। उसके बाद भी दोस्तों आपको cits से जुड़ी हुई सारी जानकारी इस चैनल के द्वारा दी जाती है। तो चलिए दोस्तों आज के पहले क्वेश्चन को देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बा, बाल जूं का तकनीकी नाम क्या है। तो दोस्तों जो बाल में जूं पड़ती है उनका तकनीकी नाम क्या है? पेडिक्यूलेसिस, हाइप हाइप हाइपट्राइकोसिस, एलोपीसिया या एलोपीसिया। दोनों एलोपीसिया एलोपीसिया दोस्तों यहाँ पर तो एक ही चीज़ दिया है। लेकिन आपके बात करें जो बाल में जूं पड़ती है उनका तकनीकी नाम क्या होता है, तो उनका दोस्तों जो टेक्निकल नाम होता है होता है आपको दोस्तों पेडिक्यूलेसिस। तो जो आपका पेडिक्यूलेसिस होता है वो आपका बाल की जूं का तकनी, तकनीकी नाम होता है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, आईली डेंड्रफ का तकनीकी नाम क्या है। जो आईली डेंड्रफ होते हैं उनका तकनीकी नाम क्या है दोस्तों? सीबम युक्त त्वचा शोध, बालों का झड़ना कम करता है, दो मुँहे बाल या पेडिकुलोसिस। तो बात करें जो आईली डेंड्रफ डेंड्रफ का तकनीकी नाम होता है दोस्तों वो होता है दोस्तों आप लोग का सीबम युक्त त्वचा शोध। क्या है? सीबम युक्त त्वचा शोध। आपका right answer option number A हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, आईली डेंड्रफ का तकनीकी नाम। दोस्तों ये क्वेश्चन दो बार बन गया पीडीएफ, तो इसका भी right answer option number A होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि डेंड्रफ से क्या तात्पर्य है। तो डेंड्रफ से क्या तात्पर्य है? सफेद पपड़ी, गंजापन, सिर की जूं, बालों का झड़ना। तो दोस्तों जो आपका डेंड्रफ होता है उससे तात्पर्य होता है सफेद पपड़ी, क्योंकि बालों में जो आपके डेंड्रफ पड़ते हैं जिसको रूसी बोलते हैं हिंदी में, तो दोस्तों रूसी क्या होती है एक प्रकार से डेंड्रफ वही है जो पपड़ी के छोटी छोटी रूप में निकलता है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, यौगिक सूक्ष्म व्यायाम में कुल कितने व्यायाम हैं। तो जो आपके यौगिक सूक्ष्म व्यायाम होते हैं उसमें कितने व्यायाम होते हैं? बयालीस, चौवालीस, छियालीस, अड़तालीस। तो बात करें दोस्तों जो आपका यौगिक सूक्ष्म व्यायाम होता है उसमें आपके अड़तालीस व्यायाम होते हैं, मतलब अड़तालीस एक्सरसाइज होती है। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? आपका अड़तालीस होगा, अड़तालीस व्यायाम होते हैं यौगिक सूक्ष्म व्यायाम में। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, सूक्ष्म व्यायाम में ग्रीवा शक्ति विकास कितनी है। तो सूक्ष्म व्यायाम में ग्रीवा शक्ति विकास कितनी होती है दोस्तों? दो, तीन, चार, पाँच। तो बात करें दोस्तों सूक्ष्म व्यायाम में जो ग्रीवा शक्ति विकास विकासक होती हैं वो होती हैं, बात करें दोस्तों आप लोग की तीन होती हैं। कितनी? तीन होती हैं। तो आपके सूक्ष्म व्यायाम में ग्रीवा शक्ति विकासक कितनी होती हैं? तो आपकी तीन होती हैं दोस्तों। आपका right answer option number B हो जाएगा दोस्तों। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हकलाने की समस्या को ठीक करने के लिए कौन सा सूक्ष्म व्यायाम करेंगे? तो अगर आप हकलाते हैं तो उसको दूर करने के लिए कौन सा व्यायाम करना चाहिए? स्मरण स्मरण शक्ति विकासक, नेत्र शक्ति विकासक विकासक या फिर कर्ण शक्ति विका, विकासक या ग्रीवा शक्ति विकासक। तो बात करें दोस्तों हकलाने को ठीक करने के लिए जो सूक्ष्म व्यायाम किया जाता है वो होता है दोस्तों आपका आपका होता है दोस्तों, अगर बात करें जो आपका हकलाने के लिए व्यायाम किया जाता है, बात करें उसकी, तो होती है दोस्तों आपकी ग्रीवा शक्ति विकासक। क्या होती है? ग्रीवा शक्ति विकासक हम यो, यो व्यायाम करेंगे हम हकलाने की समस्या को दूर करने के लिए। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, सूक्ष्म व्यायाम शरीर के कहाँ से कहाँ तक के भाग को प्रभावित करता है? तो दोस्तों जो आपका सूक्ष्म व्यायाम होता है वो शरीर के कहाँ से कहाँ तक के भाग को प्रभावित करता है? सिर, सिर से छाती तक का भाग, सिर से पैर तक का भाग, छाती से पैर तक का भाग या सिर से कमर तक का भाग। तो बात करें दोस्तों आपका जो सूक्ष्म व्यायाम होता है वो आपका जो है दोस्तों सिर से पैर तक के भाग तक क्या करता है, आपका प्रभावित करता है। कहाँ तक करेगा? सिर से लेकर के पैर तक के भाग को क्या करता है, प्रभावित करता है आपका सूक्ष्म शारीरिक व्यायाम। तो आपका right answer option number B हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, एकाग्रता की शक्ति को बेहतर बनाने के बनाने में कौन सा सूक्ष्म व्यायाम मदद करता है? तो अगर आपको एकाग्र होना है, कंसंट्रेट होना है, तो इस शक्ति को बेहतर करने के लिए कौन सा सूक्ष्म व्यायाम किया जाता है? प्रार्थना, कपोल शक्ति विकासक, ग्रीवा शक्ति विकासक, भुजा बलि शक्ति विकासक। तो बात करें दोस्तों आपके जो कंसंट्रेशन को बेहतर बनाने के लिए जो सूक्ष्म व्यायाम किया जाता है वो होता है दोस्तों आपका प्रार्थना। क्या होता है? प्रार्थना। क्या किया जाता है? प्रार्थना। तो आपका right answer option number A होगा। प्रार्थना जो है आपका एकाग्रता शक्ति को बेहतर बनाने वाला सूक्ष्म व्यायाम है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, योगा शब्द किस भाषा से लिया गया है? तो जो आपका योगा शब्द होता है वो किस भाषा से लिया गया है दोस्तों? हिंदी भाषा से, संस्कृत भाषा से, अरेबिक भाषा से, बंगाली भाषा से। तो दोस्तों जो आपका योगा शब्द है वो आपका जिस भाषा से लिया गया है वो है दोस्तों आप लोग का बात करें तो संस्कृत भाषा। क्या है? संस्कृत भाषा। तो आपका right answer option number B हो जाएगा। योगा शब्द आपके संस्कृत भाषा से लिया गया है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, योग में कितने घटक हैं? तो जो आपका योग होता है उसमें कितने घटक होते हैं? आठ, नौ, दस, ग्यारह। तो बताइए आपका योग में कितने घटक होते हैं? तो बात करें दोस्तों आपकी योग में जो है आपके आठ घटक होते हैं। तो आपका right answer option number A हो जाएगा। योग में कितने घटक होते हैं दोस्तों? आठ घटक होते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि डाइट कितने प्रकार की होती है? तो आपकी डाइट कितने प्रकार की होती है दोस्तों? दो प्रकार की, तीन प्रकार की, चार प्रकार की, पांच प्रकार की। तो बात करें दोस्तों जो आपकी डाइट होती है वो आपकी मुख्यतः तीन प्रकार की होती है। तो आपका right answer option number B हो जाएगा कि डाइट आपकी तीन प्रकार की होती है। तो बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों आप लोग का कि तामसिक आहार में क्या आता है। जो तामसिक भोजन होता है, आहार जो लिया जाता है, उसमें क्या आता है दोस्तों? मछली, गौमांस, अंडा, सभी। तो बात करें दोस्तों जो आपका तामसिक भोजन होता है, अगर उसमें बात करें तो आपका जो है दोस्तों ये सभी आते हैं, मछली भी, गौमांस भी, अंडा भी, तो ये तीनों आते हैं, तो इसलिए आपका right answer option number D होगा, ये सभी। तो तामसिक भोजन के अंदर ये सभी आते हैं, तो आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी होगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यौगिक डाइट को कितन किस नाम से जाना जाता है। जो आपका यौगिक डाइट होता है उसको किस नाम से जानते हैं दोस्तों? सात्विक डाइट, तामसिक डाइट, बैलेंस, राजसिक डाइट। तो बात करें दोस्तों जो आपका यौगिक डाइट होता है दोस्तों उसको हम जिस नाम से जानते हैं वो होता है दोस्तों आपका सात्विक डाइट। क्या होता है? सात्विक डाइट। तो आपका right answer option number A हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि राजसिक आहार में क्या आता है। तो जो आपका राजसिक आहार होता है उसमें क्या आता है दोस्तों? दूध आता है, शराब आती है, क्रीम आता है, फल आता है। तो बात करें दोस्तों जो आपका राजसिक आहार होता है उस राजसिक आहार में आपका क्या आता है दोस्तों? शराब आती है। क्या आती है? एल्कोहल। तो जो आपका राजसिक आहार होता है वो आपका क्या होता है? एल्कोहल होता है, शराब। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? तो अगला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों आप लोग का कि सात्विक भोजन में क्या आता है। तो जो सात्विक भोजन होता है दोस्तों उसमें क्या आता है दोस्तों? मीठे फल, चाय, खट्टी चीज़ें, नशीले पदार्थ। तो बात करें दोस्तों जो आपका सात्विक भोजन होता है जो उसके अंतर्गत आता है वो आता है दोस्तों आप लोग का मीठे फल। तो आपका सात्विक भोजन के अंतर्गत क्या आता है? मीठे फल। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सात्विक डाइट का क्या लाभ है। तो जो आपका सात्विक भोजन अगर आप कर रहे हैं, वो डाइट ले रहे हैं, तो आपका उसका क्या लाभ होगा? जुनून पैदा करता है, मन का शुद्ध व शांत करना, मन क्रोधित होना, मन का शांत न होना। तो बात करें दोस्तों जो अब आप सात्विक डाइट लेते हैं, सात्विक आहार लेते हैं, तो आपका मन क्या होता है? शुद्ध व शांत होता है। तो आपका right answer option number B हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि योग करते समय हमें क्या सावधानी रखनी चाहिए। तो योग करते समय बताइए दोस्तों हमें क्या सावधानी रखनी चाहिए। योग की शुरुआत हल्के व कम आ, आ, कम आसन से करें, आसन के अंत में अस्मसा, सस, ससासन न करें, बीमार होने पर आसन अवश्य करें, या फिर योग शुरू करने से पूर्व लाभ हानि जानने की आवश्यकता नहीं है। तो बात करें दोस्तों इसके राइट आंसर की कि जो आपका योग करते समय हमें जो क्या सावधानी रखनी चाहिए। तो दोस्तों योग करते समय हमें जो सावधानी रखनी चाहिए होता है कि आप योग को की शुरुआत हल्के व आसान से करें, नहीं तो आप तुरंत ही आप भारी योगा करने लगे। तो आपका right answer option number A हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कौन सा स्थूल व्यायाम तपेदिक रोग में लाभ पहुंचाता है। तो कौन सा स्थूल व्यायाम तपेदिक रोग में लाभ पहुंचाता है दोस्तों? सर्वांग पुष्टि, रेखा गति, उनकुर्दना, ऊर्ध्वगति। तो बात करें दोस्तों जो आपका तपेदिक रोग में लाभ पहुंचाता है स्थूल व्यायाम, वो होता है दोस्तों आप लोग का सर्वांग पुष्टि। तो जो आपका सर्वांग पुष्टि होता है वो आपका तपेदिक रोग में लाभ पहुंचाता है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या है? सर्वांग पुष्टि क्या है? स्थूल व्यायाम, सूक्ष्म व्यायाम, मेडिटेशन, त्राटक। तो अभी जस्ट इसके पहले वाले क्वेश्चन में क्या कहा गया था? सर्वांग पुष्टि आपका क्या था? स्थूल व्यायाम। क्या था? स्थूल व्यायाम था। आपका right answer option number A हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ऊंचाई को बढ़ाने के लिए कौन सा स्थूल व्यायाम करेंगे? तो ऊंचाई को बढ़ाने के लिए कौन सा स्थूल व्यायाम करेंगे? रेखा गति, ऊर्ध्व गति, हृदय गति, उत्कूर्दना। तो बात करें दोस्तों आपको ऊंचाई को बढ़ाने के लिए जो व्यायाम करते हैं वो होता है आपका दोस्तों उत्कूर्दना। तो आपका right answer option number D हो जाएगा, उत्कूर्दना। तो बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है? उत्कूर्दना होगा इसका आंसर राइट डी होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों आप लोग का कि सेना और पुलिस के लिए एकाग्रता में सुधार करने सुधार के लिए कौन सा स्थूल व्यायाम को अच्छा मानते हैं? तो बताइए सेना और पुलिस में एकाग्रता को सुधार करने के लिए कौन सा स्थूल व्यायाम अच्छा मानते हैं? रेखा गति, ऊर्ध्व गति, हृदय गति, उत्कूर्दना। तो बताइए दोस्तों इसमें क्या राइट आंसर होगा? तो बात करें दोस्तों सेना और पुलिस की एकाग्रता बनाने के लिए जो व्यायाम किया जाता है वो होता है दोस्तों आप लोग का रेखा गति। तो आपका right answer option number A हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? स्थूल व्यायाम की व्यायाम संख्या में कितने होते हैं? तो आपका स्थूल व्यायाम की संख्या कितनी होती है? दो, तीन, चार, पाँच। तो बात करें दोस्तों आपके स्थूल व्यायाम की संख्या की, तो आपके स्थूल व्यायाम की जो संख्या है वो पाँच है। तो आपके कितने स्थूल व्यायाम की संख्या है? तो पाँच होते हैं आपके स्थूल व्यायाम। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? स्थूल व्यायाम कब करना चाहिए? तो आपको स्थूल व्यायाम कब करना चाहिए बताइए दोस्तों। गर्भावस्था के समय, उच्च रक्तचाप के समय, बुखार में, खाली पेट। तो दोस्तों जो आपका स्थूल व्यायाम होता है उसको आप लोगों को जो है खाली पेट करना चाहिए। तो आपका right answer option number D हो जाएगा, खाली पेट। तो स्थूल व्यायाम कब करना चाहिए? खाली पेट करना चाहिए, जब आपका पेट खाली हो। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों आप लोग का कि स्थूल व्यायाम के समय कैसे कपड़े पहनने चाहिए? तो बताइए, टाइट कपड़े, ढीले कपड़े, गर्म कपड़े, फैशन के अनुसार कपड़े। तो बात करें दोस्तों आपका जब स्थूल व्यायाम आप करते रहें तब उस समय आप कौन से कपड़े पहने? ढीले कपड़े, लूज क्लॉथेस। आपका right answer option number B हो जाएगा, लूज कपड़े पहने जब आप स्थूल व्यायाम कर रहे हों। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? सूर्य नमस्कार को किस दिशा में करना चाहिए? तो सूर्य नमस्कार को किस दिशा में करना चाहिए? पूर्व की दिशा में, पश्चिम दिशा में, उत्तर दिशा में, दक्षिण दिशा में। तो बात करें दोस्तों जो आपका सूर्य नमस्कार करना चाहिए वो आपका दोस्तों पूर्व की दिशा में करना चाहिए। तो आपका right answer option number A हो जाएगा। सूर्य नमस्कार किस दिशा में करना चाहिए? पूर्व की दिशा में। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? सूर्य नमस्कार में कौन सी क्रिया पहले की जाएगी? तो बताइए कौन सी क्रिया पहले की जाएगी सूर्य नमस्कार में? प्रणाम आसन, भुजंगासन, अष्टांगासन, पर्वतासन। तो आपका दोस्तों जो सूर्य नमस्कार में जो सबसे पहला क्रिया की जाती है वो होती है दोस्तों आप लोगों की प्रणाम आसन। आपका right answer option number A हो जाएगा, प्रणाम आसन। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सूर्य नमस्कार के समय दोनों पंजों के बीच कितनी दूरी होनी चाहिए? बताइए, दोनों पंजों एक साथ होने चाहिए, दोनों पंजों के बीच एक इंच की दूरी होनी चाहिए, दोनों पंजों के बीच दो इंच की दूरी होनी चाहिए, या दोनों पंजों के बीच तीन इंच की दूरी होनी चाहिए। तो दोस्तों सूर्य नमस्कार करते समय आपके दोनों पंजों के बीच में जो दूरी होनी चाहिए वो होती है दोस्तों आप लोगों की दोनों दो जो होती है दोस्तों दोनों पंजे जो है उनमें कोई दूरी नहीं होनी चाहिए, दोनों पंजे क्या होने चाहिए, आपस में सटे होने चाहिए। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, दोनों पंजे एक साथ होने चाहिए, उनके बीच में कोई दूरी नहीं होनी चाहिए। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सूर्य नमस्कार की क्रिया सात में दृष्टि का कहाँ होनी चाहिए। तो सूर्य नमस्कार की क्रिया सात में दृष्टि कहाँ होनी चाहिए? जब सूर्य नमस्कार की सातवीं क्रिया करते रहें तो आपकी दृष्टि कहाँ होनी चाहिए बताइए, सामने, ऊपर, नीचे, कहीं नहीं। तो बात करें दोस्तों जब सूर्य नमस्कार में सातवीं दृष्टि की जाती है तो आपका जो नज़र होता है वो कहाँ होता है? तो बात करें इसके राइट आंसर की तो आपका होता है ऊपर दोस्तों, कहाँ होनी चाहिए, ऊपर होना चाहिए। तो सूर्य नमस्कार क्रिया में सात में जो आपकी सातवीं क्रिया होती है उसमें जो दृष्टि होती है आपकी वो कहाँ होगी, ऊपर होगी। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कह रहा है कि सूर्य नमस्कार की क्रिया में सबसे पहले कौन सा पैर पीछे की ओर जाएगा? तो सूर्य नमस्कार क्रिया में सबसे पहले जो पैर पीछे की ओर जाएगा बताइए कौन सा होता है, दायां पैर, बायां पैर, कोई भी पैर, कोई भी पैर नहीं। तो बात करें दोस्तों सूर्य नमस्कार में जो पैर सबसे पहले पीछे की ओर जाता है वो होता है दोस्तों आप लोग का दायां पैर। क्या होता है, दायां पैर। तो आपका right answer option number A हो जाएगा कि सूर्य नमस्कार में दायां पैर सबसे पहले जो है पीछे की ओर जाता है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, सूर्य नमस्कार में कौन, सूर्य नमस्कार में सूर्य नमस्कार कौन से समय पर करना चाहिए? मतलब कि सूर्य नमस्कार कौन से समय पर करना चाहिए उत्तम है। तो बताइए सूर्य नमस्कार को करने, करने के लिए सबसे उत्तम समय कौन सा होता है? कभी भी कहीं भी किया जा सकता है, सूर्यास्त के समय, आवश्यकता अनुसार, सूर्योदय के समय। तो बात करें दोस्तों आपका सूर्य नमस्कार करने का जो उत्तम समय होता है वो होता है दोस्तों सूर्योदय के समय। तो आपका right answer option number D हो जाएगा, सूर्योदय के समय। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, सूर्य नमस्कार में भुजंग आसन कितने नंबर पर आता है? तो बताइए सूर्य नमस्कार में भुजंग आसन कितने नंबर पर आता है? पांचवें नंबर पर, छठे नंबर पर, सातवें नंबर पर, आठवें नंबर पर। तो सूर्य नमस्कार करते समय दोस्तों जो आपका भुजंग आसन है वो बात करें आपके दोस्तों आपके सातवें नंबर पर आता है। किस नंबर पर आता है? सातवें नंबर पर। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दोस्तों। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सूर्य नमस्कार या अन्य आसन करने के बाद योग निम्न में से विश्राम करना आवश्यक है। तो बताइए दोस्तों क्या होगा जब सूर्य नमस्कार कर रहे हैं या फिर अन्य आसन कर रहे हैं तो क्या उसके बीच में जो है विश्राम करना चाहिए या नहीं? तो बताइए करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, या आवश्यकता अनुसार या आवश्यकता नहीं है। तो बात करें दोस्तों आपका इसका राइट आंसर क्या होगा, तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों करना चाहिए, क्योंकि आप कोई भी आसन कर रहे हैं तो उनके बीच में आपको जो है विश्राम अवश्य करना चाहिए। तो बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सूर्य नमस्कार कितने आसन का समन्वय है। तो सूर्य नमस्कार में बताइए दोस्तों कितने आसन होते हैं, दस आसन होते हैं, ग्यारह आसन होते हैं, बारह आसन होते हैं, तेरह आसन होते हैं। तो बात करें दोस्तों जो सूर्य नमस्कार होता है उसमें जो आपके आसन होते हैं दोस्तों वो आपके बारह आसन होते हैं। तो आपका right answer option number C हो जाएगा, बारह आसन। तो बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सूर्य नमस्कार का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो बताइए सूर्य नमस्कार का शाब्दिक अर्थ क्या है? सूर्य को अर्पण, प्रार्थना, नमस्कार, हाथों को जोड़ने की क्रिया। तो बात करें दोस्तों सूर्य नमस्कार का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है दोस्तों आपको आपका सूर्य को अर्पण। क्या होता है सूर्य नमस्कार का शाब्दिक अर्थ? सूर्य को अर्पण। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, सूर्य नमस्कार में कौन सा आसन शामिल है? तो सूर्य नमस्कार में बताइए कौन सा आसन शामिल है? नौका आसन, प्रणाम आसन, भुजंग आसन, धनुरासन। तो बताइए सूर्य नमस्कार में कौन सा आसन शामिल है? तो बात करें दोस्तों आपके सूर्य आसन में जो आपका सूर्य नमस्कार में जो आसन शामिल है वो है दोस्तों आपका नौका आसन। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। तो यही रहा दोस्तों आज का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो आशा करते हैं दोस्तों आज की क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों क्लास अच्छी लगी हो तो एक लाइक करके जो है चैनल को सब्सक्राइब करके एक कमेंट करिएगा कि क्लास आपको कैसी लगी। और दोस्तों आपका कल जैसा कि एग्जाम है तो आप जो है अच्छे से बेहतरीन ढंग से तैयारी करके जाइए। आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। तो दोस्तों एग्जाम देने के बाद हम जरूर लाइव आएंगे और आप बताना है कि आपका एग्जाम कैसे गया। तो दोस्तों एक बार फिर से बहुत बहुत आप लोगों को जो है आपके एग्जाम के लिए जो है बेस्ट ऑफ लक। तो दोस्तों हम मिलेंगे आपको कल। आप लोग जब एग्जाम देकर आएंगे तो आप अपने एग्जाम को बेहतरीन ढंग से दीजिएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।